नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करेंगे Rose Flower Plant को Pruning के बाद फर्स्ट Fertilizer यानी कि फर्स्ट फीडिंग आपको क्या देना है, इसलिए आज मैं इस वीडियो को लेकर आया है। दोस्तों देखिए, इस वीडियो का यानी कि इस प्लांट का जो Pruning किया थे, मैंने रूट Pruning किए थे और ब्रांच Pruning किए थे, रिपोर्टिंग किए थे, सब अपडेट आप लोगों के साथ मैंने शेयर किए थे। और देखिए Pruning करने के बाद इसमें जो ब्रांचेस आना स्टार्ट हुआ है, ये आप देख पा रहे हैं, सभी जगह से ब्रांचेस आ रहा है। ये देखिए बहुत ही अच्छा से ब्रांचेस आ रहे हैं और सब जगह से जितनी ब्रांच है इसमें सभी ब्रांच से न्यू न्यू शूट्स आना स्टार्ट हो गया और इसमें बेसल शूट्स भी आएंगे। ये देखिए आप देख पा रहे हैं, ये देखिए, तो ऐसा करके न्यू न्यू ब्रांच आना स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि ये प्लांट फिर से बुशी बनने को बिल्कुल तैयार हो गया है। ये देखिए आपका प्लांट जब ऐसा होंगे उस टाइम आपको क्या करना है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये देखिए सेकंड प्लांट और एक है और इसकी बाजू से ये देखिए बेसल शूट्स भी निकल कर आ गए। ये देखिए प्लांट बिल्कुल बुशी हो जाएंगे। तो दो प्लांट है, ये दोनों का ही अपडेट मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया था। इसका एक बेसल शूट्स यहाँ से गलती से टूट गए थे, ये देखिए, नहीं तो ये भी इसकी जैसे ऐसे मोटा बेसल शूट्स हो जाता। चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं इसमें फंजीसाइड। आपको वीकली एक बार अभी फंजीसाइड स्प्रे कर देना है। फंजीसाइड में आपके पास अगर रिडोमिल गोल्ड होंगे या बेविस्टिन होंगे तो सबसे अच्छा है, और अगर नहीं है तो आपके पास अगर साफ है तो साफ यूज़ कीजिए। और आपको दो ग्राम एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इस प्लांट के ऊपर वीकली एक बार स्प्रे कर देंगे, ताकि ये जो न्यू न्यू लीफ आ रहा है इसमें कोई भी फंगस का अटैक ना हो और आपका लीफ अच्छा रहे, आपका जो ब्रांच है ब्रांच अच्छा से मैच्योर हो जाए। और एक बात है, इसमें इमिडाक्लोप्रिड आपको सात से दस दिन अंतर से एक बार इमिडाक्लोप्रिड वन एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके स्प्रे कर देना है प्लांट के ऊपर। तो इसमें क्या होगा, आपका प्लांट में कोई भी पेस्ट का अटैक नहीं होगा। और ठीक उसकी सात से दस दिन बाद एक बार आपको इंट्रेपिड, सभी कुछ स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे हैं, इंट्रेपिड दो एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इस प्लांट के ऊपर स्प्रे कर देना है। तो एक बार इमिडाक्लोप्रिड और एक बार इंट्रेपिड दोनों आप यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मैं भी यूज़ करता हूँ।
और फंजीसाइड के साथ एक बार जैसे प्लेन फंजीसाइड दे दिए हैं, सेकेंड टाइम जब फंजीसाइड देंगे उस टाइम दो ग्राम फंजीसाइड के साथ एक ग्राम प्लांटोमाइसिन ऐड कीजिएगा और वन लीटर पानी में डिज़ोल्व करके आपको स्प्रे करना है, ऑल्टरनेट स्प्रे करना है। ऐसे करके आप अपना प्लांट को सेव कर लीजिए ताकि आपका फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा रहे। और हर दस दिन में एक बार आपको सॉइल में देना है अभी ओमेगा गोल्ड प्लस। आपके पास ओमेगा गोल्ड प्लस अगर नहीं है तो आपके पास जो भी पीजीआर है यानी कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है उसको आप यूज़ करेंगे। दो एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करें और इस पॉट को आप तीन सौ एम एल करीब दे दीजिए, यानी कि एक लीटर पानी आप तीन पॉट में प्रोवाइड करा दीजिए। इतना करके आपको देना है तो आपका फ्लावर प्लांट का जो रूट है, रूट रूट काफ़ी डेवलप्ड होंगे। जितना रूट डेवलप्ड होंगे उतना ही आपका ऊपर से भी डेवलप्ड होगा, ब्रांच डेवलप्ड होगा। ऐसे करके आपको केयर करते रहना है। और जो Fertilizer देना है वो Fertilizer अभी से आपको पंद्रह दिन अंतर से एक बार Fertilizer देना है। और मैं हर पंद्रह दिन अंतर से एक वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा ताकि आप लोग वीडियो देखकर बिल्कुल आपका Rose Flower Plant का केयर कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे, अगर आपके पास रोज़ मिक्स Fertilizer जो GREEN GARDEN द्वारा डेवलप किए गए रोज़ मिक्स Fertilizer आपके पास अगर है तो आप आधा चम्मच हर दस दिन में एक बार आधा चम्मच दे दीजिए अभी। और इन केस अगर नहीं है तो अभी जो मैं Fertilizer देंगे इस Fertilizer को आपको देना है। चलिए Fertilizer लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम लेंगे हॉर्नमिल। जिस टाइम ये सॉइल तैयार किया था उस टाइम भी हॉर्नमिल दिए थे, ये देखिए। लेकिन अभी भी हर पंद्रह दिन में एक बार एक चम्मच हॉर्नमिल दे देंगे। ये देखिए एक चम्मच हॉर्नमिल इसके साथ लेंगे। ये देखिए मेरे पास बोन मिल है। इन केस आपके पास अगर नहीं है या आप यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो इसको एक्सेप्शन में रखिएगा, मत लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए एक चम्मच बोन मिल, ये ऑर्गेनिक Fertilizer हो गया। एक ऑर्गेनिक Fertilizer और देंगे हम। ये देखिए नीम खली, एक चम्मच नीम खली देंगे। ये एक प्लांट के लिए मैं तैयार कर रहा हूँ। आधा चम्मच अपने को देना है एप्सम सॉल्ट, ये आधा चम्मच हो गया एप्सम सॉल्ट। इसके साथ जो मेन है अभी फास्फोरस चाहिए है और कैल्शियम चाहिए है। ये देखिए आधा चम्मच अपने को लेना है सिंगल सुपर फास्फेट। आपके पास ग्रैनुल्स हो सकता है तो ग्रैनुल्स लीजिए आधा चम्मच। इसमें सिक्सटीन परसेंट फास्फोरस रहते हैं और कुछ इसमें सल्फ़र रहते हैं और कुछ कैल्शियम मिल जाते हैं। और एक चीज़ जो है ये है एन पी के। एन पी के मेरे पास नाइनटीन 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 है, हो सकता है आपके पास ट्वेंटी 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 हो, ये आप दीजिए। तो इसकी भी मैं आधा चम्मच लेंगे, ये देखिए दो ग्राम करीब लेंगे, आधा चम्मच से थोड़ी सी कम लेना है, ये दो ग्राम करीब ले लिए। तो ये हो गया हाई फास्फोरस और पोटाश नाइट्रोजन सेम। ये एक रेशियो जो हुआ है अभी Rose Flower Plant के लिए ऐसा ही चाहिए। इन केस आपके पास अगर तेरह चालीस तेरह यानी कि एन पी के थर्टीन फोर्टी थर्टीन अगर है तो उसका अभी आपको दो ग्राम देना है। तो आपको एन पी के नाइनटीन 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 और सिंगल सुपर फॉस्फेट नहीं देना है। और उसके बाद ये प्लांट को बाकी जो ऑर्गेनिक Fertilizer है सबको मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आप प्लांट में दे दीजिए। ये देखिए इसके बाद ऐसे करके देना है, प्लांट के चारों साइड में दे देंगे। और जैसे ये Fertilizer देंगे उसके बाद पंद्रह दिन बाद आप लोगों के साथ मैं फिर से शेयर करूँगा, आप देख पाएंगे कि फ्लावर प्लांट का रिजल्ट कितना अच्छा हुआ है। ये देखिए सब दे दिए। और इसके बाद हल्का सा गुराई कर देंगे हम, बहुत ही हल्का हाथों से गुराई कर देंगे। एक टूल्स की हेल्प से आपको गुराई कर देना है। डीपली गुराई अभी नहीं करेंगे क्योंकि जितनी भी रूट काटना था, जो भी कुछ करना था, सब हम लोगों ने पहले कर चुके हैं। अभी सिर्फ इतना गुराई करेंगे ताकि जो Fertilizer है हमारा, ये Fertilizer सॉइल के साथ मिक्स हो जाए, उसी हिसाब से आपको गुराई करना है। अभी और रूट नहीं काटना है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अभी अगर रूट कट जाएगा तो ये प्लांट अभी अच्छी डेवलप नहीं कर पाएगा। ये देखिए हल्का गुराई हो गया और हमारा जो Fertilizer है ऑलमोस्ट सॉइल के साथ मिक्स हो चुके हैं। ये देखिए इसके बाद इसमें वाटरिंग करेंगे। और आपको वाटरिंग वैसे करना है, एक बात को ध्यान रखना है, वाटरिंग थोड़ा सा सोच समझ के कीजिएगा। आपका ऊपरी सॉइल जिस टाइम ड्राई लगेंगे उसी टाइम आपको वाटरिंग करना है, उससे पहले आपको वाटरिंग नहीं करना, क्योंकि ये जो सॉइल है यहाँ पर तो मॉइस्चर बना रहता है, यहाँ पर मॉइस्चर रहते हैं और ऊपर ड्राई हो जाते हैं, इसलिए आपको वाटरिंग उतना ही करना है जितना इस प्लांट को चाहिए। मान लीजिए अभी मैं इसमें वाटरिंग करेंगे ओनली आधा लीटर, इससे ज़्यादा वाटरिंग नहीं करेंगे। तो ऐसे ही आपको भी वाटरिंग वैसे ही करना है। चलिए सेकंड प्लांट को भी Fertilizer दे देते हैं।
ये देखिए दोस्तों, इसमें भी मैंने Fertilizer दे दिए हैं और गुड़ाई भी कर दिए हैं। चलिए अब वाटरिंग कर देते हैं। आराम से थोड़ी सी वाटरिंग कर देना है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नया टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.